अपने लिंग की लंबाई को कैसे नापें? बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें वरिड है कि यार मेरा साइज ठीक नहीं है, लेकिन उन्हें पता ही नहीं है कि साइज को कैसे नापना है और वो उसको लेके कंसर्न रहते हैं। नमस्कार, मैं हूं Dr. Neha Mehta, मैं एक सेक्स काउंसलर हूं और आज इस वीडियो में बताने वाली हूं लंबाई को किस तरीके से नापना चाहिए। अगर आप भी यंग हैं, आपको नहीं पता है मेरा साइज क्या है, तो इस वीडियो को अंत तक देखेंगे, मैं बताऊंगी कैसे नापा जाता है ताकि आपको भी पता हो मेरी लेंथ कितनी है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, वीडियो को अंत तक देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने और फ्रेंड्स तक जरूर भेजें। तो अगर आप अपने साइज को मेजर करना चाहते हैं, मान लीजिए ये आपका पेनिस है, तो आपको हमेशा प्रेशर नहीं लगाना है, इतना जोर नहीं लगाना है कि ज़्यादा से ज़्यादा लंबा है, बिल्कुल फर्मली, बिल्कुल प्लेजर के साथ रख के आपने इसे मेजर करना है। दूसरा बड़ा क्वेश्चन जो लोग पूछते हैं कि मैम क्या मुझे फोरस्किन को खोलने की ज़रूरत है, जब मैं मेजर करूं तो क्या फोरस्किन खोलूं? अगर आप फ्लैकेड पोजीशन में पेनिस की गर्थ को या लेंथ को देख रहे हैं, फ्लैकेड मतलब जब वो खड़ा हुआ नहीं है, तब आपको फोरस्किन ओपन करने की जरूरत है। अदरवाइज रिकमेंडेड यही है, मतलब बोला यही जाता है कि जब इस जब तनाव में हो या जब खड़ा हो तभी साइज को मेजर करना चाहिए। जब आप तनाव में साइज को मेजर करते हैं तब आपको फोरस्किन को ओपन करने की जरूरत नहीं है। तो अब आपको पता चल गया कि मेरे लिंग की लेंथ कितनी है। अब आपको जब पता है कितनी है तो कोशिश करें कि इंजॉय करें, क्योंकि हर लेंथ नॉर्मल है। फीमेल की योनि का सिर्फ 2.5 इंचेस ऐसा है जिसके अंदर प्लेजर की अनुभूति होती है। तो अब अगर आपका साइज 5 इंचेस है तो बिल्कुल श्योर हो जाएं, सेफ हो जाएं और साइज को ज़रूर एक बार नापने की कोशिश करें। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, लाइक करें, शेयर करें।